ओम शांति। आज दिनांक सात जनवरी 2023 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें बाप द्वारा, बाप की लीला अर्थात ड्रामा के आदि मध्य अंत का ज्ञान मिला है। तुम जानते हो अब यह नाटक पूरा होता है, हम घर जाते हैं। बाबा समझाते, मीठे बच्चे, तुम्हें बाप द्वारा, बाप की लीला अर्थात ड्रामा के आदि मध्य अंत का ज्ञान मिला है। तुम जानते हो अब यह नाटक पूरा होता है, हम घर जाते हैं। अर्थात स्वयं भगवान निराकार पिता परमात्मा, दुख हरता सुख करता, गति दाता सदगति दाता, हम बच्चों को लेने के लिए इस पराए रावण के देश में परम धाम से आते। बाबा कहते, मैं आता हूं तुम बच्चों को घर ले जाने लिए, उसके लिए तुम बच्चों को आप समान बनाता हूं। आप समान बनाने के लिए बाबा हम बच्चों को स्वयं की नॉलेज देते, हमारी नॉलेज देते, ड्रामा के आदि मध्य अंत का राज समझाते। तो बाबा कहते, अब तुम बच्चे जान गए हो बाप की लीला को। लीला कहा जाता है ड्रामा को, अर्थात नाटक को, जो बाबा यहाँ पार्ट बजाते हैं, उस पार्ट की नॉलेज बाबा स्वयं आकर हमें देते हैं कि बच्चे अब यह चक्र पूरा होता है, तुम बच्चों ने चौरासी जन्म पूरे ले लिए हैं, अब तुम बच्चों को जाना है घर। तो तुम बच्चों को पुरुषार्थ के लिए ब्राह्मण मर्जीवा जन्म देता हूं, ब्रह्मा मुख वंशावली संतान एडॉप्ट कर, बाप टीचर सदगुरु बन, तुम बच्चों की पालना करता हूं। तुम्हें ड्रामा के आदि मध्य अंत की नॉलेज देकर अपने साथ घर ले जाने लायक बनाता हूं। तो अब तुम बच्चों को सदा स्मृति में रखना है कि अब हम बच्चों को वापस घर जाना है, नाटक पूरा होता है। इसीलिए बाबा कहते, भक्ति में तुम गीत गाते हो, ओम नमो शिवाय, वही बैठकर अपने रचना की महिमा सुनाते हैं, जिसको बाबा कहते लीला कहा जाता है। नाटक को और महिमा होती है।
गुणवान की बाबा कहते लीला कहा जाता है नाटक को और महिमा होती है गुणवान की, तो उनकी महिमा सबसे न्यारी है। मनुष्य तो जानते नहीं, बच्चे जानते हैं कि उस परम पिता परमात्मा का इतना गायन है, जिसको शिव जयंती भी मनाते हैं, जिसकी शिव जयंती मनाते हैं। बाबा कहते शिव जयंती के लिए यह गीत बहुत अच्छा है। ओम नमो शिवाय। प्रश्न किया बाबा ने, स्वयं को बाप के पास रजिस्टर कराना है तो उसके लिए कौन सा कायदा है? स्वयं को बाबा के पास रजिस्टर कराना है तो उसके लिए कौन सा कायदा है? बाबा कहते बाप के पास रजिस्टर होने के लिए पहली पॉइंट, बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़ना पड़ता है। बाप पर पूरा पूरा बलि चढ़ना पड़ता है। बाबा आते हैं हम बच्चों को नया मरजीवा जन्म देते, तो बाबा कहते पुराने जन्म से तुम बिल्कुल मर गए, अब यह नया मरजीवा जन्म मैं तुम्हें देता हूं, तो तुम बच्चों को भी अपना तन मन धन समय संकल्प सब कुछ बाबा पर अर्पण करना है, तो ही बाबा के पास बच्चे रजिस्टर होते हैं। दूसरी पॉइंट बाबा कहते अपना सब कुछ भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा में सफल करना होता है। तो अपना तन मन धन सफल करने के लिए बाबा हम बच्चों को निमित्त बनाते कि भारत को स्वर्ग अर्थात राजस्थान बनाने के लिए तुम बच्चे बाबा के मददगार बनते हो। तुम बच्चों के द्वारा ही बाबा आकर इतना श्रेष्ठ कार्य कराते हैं। तो बच्चों को भी अपना समय, संकल्प, श्वास, तन मन धन सब कुछ अर्पण करना है, अर्थात सफल करना है, तो ही बच्चों का नाम बाबा के पास रजिस्टर होता है। तीसरी पॉइंट बाबा समझाते संपूर्ण निर्विकारी बनने का कसम उठाना पड़ता और फिर रहकर दिखाना होता है। ऐसे बच्चों का नाम अलमाइटी गवर्नमेंट के पास रजिस्टर में आ जाता है। उन्हें नशा रहता है कि हम भारत को स्वर्ग व राजस्थान बना रहे हैं, हम भारत की सेवा के लिए बाप पर बलि चढ़ते हैं। बाबा कहते हैं मैं तो दाता हूं, किसी का लेता नहीं हूं, तुम बच्चों का लेकर क्या करूंगा। बाबा कहते ट्रस्टी होकर सब कुछ संभालो, एक बाबा पर मन बुद्धि को एकाग्र कर लो। सदा यह स्मृति रखो कि जो कुछ भी है सब कुछ बाबा का है और बाबा पर ही अर्पण है। अर्थात बाबा जो कार्य करने आते हैं, बाबा का जो धंधा वही हम बच्चों का धंधा। तो बाबा आते दुख धाम को सुख धाम बनाने। भारत जो अभी पतित बन गया है, रौरव नरक बन गया है, उसे पावन सतयुग बनाने। बाबा कहते अब तुम बच्चों को वापस घर जाना है। घर जाने के लिए पुरुषार्थ करना पड़े और राजाई पद प्राप्त करने के लिए सर्विस भी करनी पड़े। तो अपना तन मन धन समय संकल्प श्वास सब कुछ बाबा पर अर्पण करना है। भारत को स्वर्ग अथवा राजस्थान बनाने की सेवा में सब कुछ सफल कर देना है। गीत सुनाया बाबा ने, ओम नमो शिवाय। आगे बाबा कहते माया बड़ी बेरहम है, बेरहमी करती है, दुख देती है, हमको आकर रहम करना पड़ता है। तुम बच्चों को राजयोग भी सिखाता हूं, सृष्टि चक्र का राज भी समझाता हूं। नॉलेज फुल को ज्ञान सागर कहा जाता है। तुम बच्चे जानते हो, तुम हर किसी को समझा सकते हो। यहां अंधश्रद्धा की बात नहीं, हम निराकार परम पिता परमात्मा को मानते हैं। पहले पहले उनकी महिमा करनी है, वह आकर राजयोग द्वारा स्वर्ग रचते हैं, फिर स्वर्गवासियों की महिमा करनी चाहिए। भारत स्वर्ग था तो सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम अहिंसक थे। पांच हजार वर्ष की बात है तो परमात्मा की महिमा सबसे न्यारी है, फिर देवताओं की महिमा है। इसमें अंधश्रद्धा की बाबा कहते कोई बात नहीं। यहां तो सब बच्चे हैं, फॉलोअर्स नहीं हैं। यह तो फैमिली है। बाबा कहते सदा स्मृति रखो कि हम ईश्वर की फैमिली हैं। असल में तो हम सब आत्माएं परम पिता परमात्मा के बच्चे हैं। तो फैमिली हुई ना, वह निराकार फिर साकार में आते हैं। इस समय यह वंडरफुल फैमिली है, इसमें संशय की बात ही नहीं। शिव भी बाबा कहते शिव की सभी संतान है, प्रजापिता ब्रह्मा की संतान भी गाए हुए हैं। हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं, नई सृष्टि की स्थापना हो रही है, पुरानी सृष्टि भी सामने है। पहले तो बाप की पहचान देनी होती है, ब्रह्मा वंशी बनने बगैर बाप का वर्षा बाबा कहते मिल ना सके। ब्रह्मा के पास यह ज्ञान नहीं है, ज्ञान सागर शिव बाबा है, उनसे ही हम वर्षा पाते हैं। हम हैं मुख वंशावली, सभी राजयोग सीख रहे हैं। हम सबको पढ़ाने वाला शिव बाबा है। ब्रह्मा तन का आधार लेकर बाबा हम बच्चों को पढ़ाते हैं। इसीलिए बाबा समझाते मत दो गाई जाती हैं, एक शिव बाबा की है श्रीमत और एक है ब्रह्मा की मत। दोनों मत का गायन है। बाबा कहते अब किसी की मत पर नहीं चलना है, एक शिव बाबा की मत पर चलकर श्रेष्ठ कर्म करना है। परमत मनमत तिरसठ जन्मों से हम मानते आए और ही नीचे गिरते गए। अब श्रीमत पर चल श्रेष्ठ पावन बनना है, भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करना है। इसीलिए बाबा कहते अपना तन मन धन भारत को स्वर्ग बनाने में सफल करना है, क्योंकि यह जो तुम बच्चों को मर्जीवा जन्म मिलता है भारत की अर्थात पूरे विश्व की सेवा के लिए मिलता है, तो तुम बच्चे बाबा के कार्य को आगे बढ़ाते हो, अर्थात आत्मा तो पावन बनाते ही हो और साथ में पांच तत्वों को पावन बनाने की सेवा भी करते हो। तो अपना तन मन धन समय संकल्प सब कुछ ब्रह्मा बाप के समान बाबा पर अर्पण कर देना है। भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा करना है। पूरा पूरा फिलैंथ्रोपिस्ट अर्थात दानी बनना है, पूरा पूरा दान करना है। वरदान दिया बाबा ने, वरदान में बाबा कहते परमात्म प्यार की छत्र छाया में सदा सेफ रहने वाले दुखों की लहरों से मुक्त भव। परमात्म प्यार की छत्र छाया में सदा सेफ रहने वाले दुखों की लहरों से मुक्त भव। परमात्म प्यार अर्थात परमात्मा पिता का वर्षा, परमात्मा पिता का हम पर स्नेह, परम पिता परमात्मा हम बच्चों को दुख से लिबरेट कर सुख की दुनिया में ले जाने आते, रोरव नरक को स्वर्ग बनाने आते। बाबा हम बच्चों को पतित से पावन, तमो प्रधान से सतो प्रधान, पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनाते। तो जो बच्चे एक परमात्मा पर मन बुद्धि एकाग्र रखते, बाबा पर अपना तन मन धन समय संकल्प सब कुछ सफल करते, उन्हें बाबा के प्यार की छत्र छाया मिलती, जिसमें दुख का अंश भी नहीं है। अर्थात स्वयं भगवान आकर सुख देने आते तो हम बच्चों को सुख के सागर की लहरों में गोते लगाते रहना है। अर्थात बाबा के वर्षे का अधिकारी बनना है, दुख से मुक्त रहकर सुख का अनुभव करना है और सभी को कराना है। बाबा कहते जैसे कमल पुष्प कीचड़ पानी में होते भी न्यारा रहता है और जितना न्यारा उतना सबका प्यारा है, ऐसे आप बच्चे दुख के संसार से न्यारे और बाप के प्यारे हो गए। यह परमात्म प्यार छत्र छाया बन जाता है और जिसके ऊपर परमात्म छत्र छाया है उसका कोई क्या कर सकता है। इसलिए फकुर में रहो, हम परमात्म छत्र छाया में रहने वाले हैं, दुख की लहर हमें स्पर्श भी नहीं कर सकती। स्लोगन में बाबा कहते अपने श्रेष्ठ चरित्र द्वारा बाप दादा तथा ब्राह्मण कुल का नाम रोशन करते हैं, वही कुल दीपक हैं। जो बच्चे अपनी श्रेष्ठ चरित्र द्वारा बाप दादा तथा ब्राह्मण कुल का नाम रोशन करते हैं, वही कुल दीपक हैं। जो बच्चे अपने परिवार का, अपने समाज का नाम रोशन करते हैं, उन्हें कुल दीपक कहा जाता है। ऐसे ही बाबा आकर हम बच्चों को श्रेष्ठ कार्य के निमित्त बनाते, अर्थात विश्व कल्याण का कार्य देते। तो जो बच्चे स्वयं का नाम रोशन करते, ब्रह्मा बाप का, शिव बाबा का नाम रोशन करते, ब्राह्मण परिवार का नाम बाला करते, ऐसे बच्चों को बाबा कहते कुल दीपक हैं। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।